सुजानपुर क्षेत्र के बीड़ बगेड़ा में गोलीकांड में मां बेटे की हत्या मामले में परिजनों ने बिटिया फाउंडेशन के पदाधिकारियों के साथ मिलकर डी सी हमीरपुर को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन के माध्यम से गोलीकांड के आरोपी के पिता की बंदूक के लाइसेंस को रद्द करने की मांग उठाई गई है। साथ ही परिजनों ने जिला प्रशासन के समक्ष इस हत्या की वारदात में अपने पति को खोने वाली ममता को रोजगार देने की भी मांग उठाई है। इस प्रतिनिधिमंडल में लाडली फाउंडेशन हमीरपुर के पदाधिकारी, पीड़ित परिवारजन और स्थानीय महिलाएं मौजूद रही। हादसे में अपने परिवार के दो सदस्यों को खोने वाले परिवारजनों का कहना है कि आरोपी चंचल सिंह फिलहाल न्यायिक हिरासत में है, जबकि आरोपी के पिता के पास अभी तक लाइसेंसी बंदूक है। परिवारजनों का तर्क है कि उन्हें इस परिवार से खतरा है, ऐसे में इस बंदूक के लाइसेंस को रद्द किया जाए।
डी सी मैडम से मिलने आए हैं हम और अपनी बेटी के बारे में सोचना आए कि बात करने आए कि उसके बच्चे छोटे छोटे हैं, जो गोली कांड हुआ है उसके घर वाला भी, घर वाले की डेथ हो गई है और सास की भी। उसके घर में कोई आमदनी नहीं है, कोई चारा नहीं है बच्चों पालने के लिए। तो
कितनी पढ़ी लिखी है जी आपकी बेटी?
बी ए पढ़ी है, एक साल कंप्यूटर का कोर्स किया है।
अ, बच्चे कितने, क्या क्या उम्र है बच्चों की?
बच्चे एक चार साल का है, एक छः साल का है।
उनके लिए रोजगार की।
हाँ जी, रोजगार के लिए हमें डी सी मैडम से मिलने आए हैं। जो गोली चलाई थी उसके पापा के पास भी राइफल है, वो भी जब्त की जाए। हमारे को खतरा है, बच्चे अकेले हैं, उसका ससुर बूढ़ा है।
वहीं बिटिया फाउंडेशन हमीरपुर के अध्यक्ष संतोष बनियाल का कहना है कि गोलीकांड के आरोपी के पिता के पास अभी भी लाइसेंस बंदूक है, ऐसे में गोलीकांड में अपने घर के दो सदस्यों को खोने वाले परिवारजनों को खतरा सता रहा है। उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन और पुलिस से वे इस लाइसेंस को रद्द करने की मांग को लेकर यहां पहुंचे हैं।
हम अपनी लाडली जो ममता देवी है उसके साथ जो भी कुछ हुआ घटना, हम बहुत दुख प्रकट करते हैं, क्योंकि उसके हस्बैंड की मृत्यु जो है गोलीकांड में हुई करण कुमार जी की। तो और जो जिस आरोपी ने गोली चलाई उसके पिता के पास भी राइफल है। तो हम लाडली फाउंडेशन एक तो उसको न्याय दिलाना चाहते हैं कि उसके साथ जो हुआ वो गलत हुआ, और बाकी जो है उसके आरोपी के पिता के पास जो राइफल है वो जब्त की जाए, उसका लाइसेंस रद्द किया जाए। तो यही लाडली फाउंडेशन का है कि उसको न्याय मिला जाए। और उसके दो छोटे छोटे बच्चे हैं और ममता देवी जो है ग्रेजुएट है, तो उसको जो है नौकरी दिलाई जाए।